Welcome back friends, welcome to Education Techlogics. Last video में हमने uh, ये लर्न किया था कि डेटा सॉर्टिंग का जो फंक्शन है uh, उसको हम किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं डेटा को सॉर्ट करने के लिए। फ़िल्टर लगाना हमने ये जो uh, आपको एरोज नज़र आ रहे हैं ये हमने अप्लाई किया था इस फाइल के ऊपर कि हमने डेटा को फ़िल्टर करना है, सॉर्ट करना है अगर, तो कैसे करना है। अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखा तो लास्ट लेक्चर जो है वो फाइंड करके वो देखे तो उसमें डेटा सॉर्ट करने का तमाम तरीका और हर चीज़ उसमें मौजूद है। उससे पहले कंडीशनल फॉर्मेटिंग का भी था, ये जो कलर्स आपको नज़र आ रहे हैं ये सब हमने लर्न किया था। अभी आज का जो हमारा टॉपिक है ये कुछ ड्रॉप डाउन मेन्यूज क्रिएट करने का कि कुछ ऐसे सिनेरियोज भी होते हैं समटाइम्स आपकी प्रोफेशनल लाइफ में आपके सामने आते हैं कि जहां आपको फॉर्म्स भी क्रिएट करने पड़ते हैं। वो हम फॉर्म्स जब क्रिएट करेंगे उस वक्त भी उसको मज़ीद उसमें भी बात करेंगे, वो फॉर्म्स का पार्ट है। लेकिन समटाइम्स ऐसी फाइल्स के अंदर भी जहां आप डेटा एंटर कर रहे हैं, कुछ स्टूडेंट्स का है या एम्प्लॉयज़ का या कुछ है, तो वो उसमें भी आपको कुछ ड्रॉप डाउन मेन्यूज में से ऑप्शंस चूज करने का भी एक सिनेरियो देना पड़ सकता है। तो उस सिलसिले में हम क्या करेंगे, उसके लिए हम लोगों को क्या करना है कि यहाँ जैसे सपोज यहाँ पे ये मिस्टर ए का रिजल्ट है सारे का सारा। अब फर्ज करें कोई ऐसा सिनेरियो है कि हमें इसकी कोई कैटेगरी चूज करनी है, हमने यहाँ पे कुछ कैटेगरी देनी है और उस कैटेगरी का यानी बार बार हमने एंटर नहीं करना, उसको हम इसमें फीड कर देंगे और ऑटोमेटिकली जब भी हमें ज़रूरत होगी तो हम उसको ड्रॉप डाउन मेन्यू में से सिलेक्ट कर लेंगे कि ये इस चीज़ की ये कैटेगरी है। सपोज यहाँ पर सब स्टूडेंट्स का रिजल्ट है केमिस्ट्री, हिस्ट्री, फिजिक्स, मैथ्स का, तमाम चीज़ों का। अच्छा, अब फ़र्ज़ कर लेते हैं कुछ देर के लिए कि इसमें से कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनके ये फाइनल एग्जाम का रिजल्ट है, कुछ ऐसे हैं जिनके ये मिड टर्म्स का अटेम्प्ट किया था इन्होंने उसका रिजल्ट है, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका ये मंथली टेस्ट था ये उसका रिजल्ट है, और कुछ ऐसे हैं जिनका कोई और टास्क था, ये एक असाइनमेंट थी, ठीक है, और ये उसके मार्क्स हैं। अब हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सी असाइनमेंट है, कौन सी, हमें उसके सबके सामने ये लिखना पड़ेगा। तो उसके लिए हम ड्रॉप डाउन मेन्यू क्रिएट कर देते हैं कि जब भी हम रिजल्ट एंटर करेंगे तो उसमें से हम चूज कर लेंगे कि ये रिजल्ट किस चीज का है। इस ड्रॉप डाउन मेन्यू को क्रिएट करने के लिए आपको इसके अगेंस्ट जहां पे जहां पे आपका डेटा अवेलेबल है वहां पर आपको सेलेक्ट करना है इस सेल को, ब्लैंक किसी भी सेल को, और डेटा के टैब में जाना है आपको। डेटा के टैब में जाने के बाद आपको डेटा वैलिडेशन ये ऑप्शन, इस पर क्लिक कीजिए और डेटा वैलिडेशन फर्स्ट ऑप्शन इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको एक डायलॉग बॉक्स देगा ये, और यहाँ पे लिखा आ रहा है कि एनी वैल्यू। आप इसको ओपन करेंगे और यहाँ से आप चूज करेंगे लिस्ट।
जब आपने लिस्ट को चूज किया तो यहाँ नीचे आपको ये बता रहा है कि आपको लिस्ट में देना क्या है, कौन कौन से यानी ऑप्शंस क्या क्या देना चाह रहे हैं। सपोज यहाँ पे हम देना चाह रहे हैं कि मंथली टेस्ट है, कॉमा से इसको सेपरेट करेंगे, जितने भी ऑप्शंस आप देंगे उनको कॉमा के साथ फिर स्पेस देकर उसको सेपरेट कर देंगे। मंथली टेस्ट है, असाइनमेंट है, ठीक है, और मिड टर्म हो सकता है, ठीक है, मिड टर्म है, और फोर्थ ऑप्शन हमारा है जी फाइनल एग्जाम, या एक और भी ऐड कर देते हैं, क्लासरूम एक्टिविटी, ठीक है। ये हमने चार पांच ऑप्शंस इसमें ऐड कर दिए, ठीक है, और ऐड करने के बाद हमने क्या किया कि इसको ओके किया। अब जब ओके किया, कुछ वर्ड इसमें लंबे हैं तो हम इसको बढ़ा लेते हैं थोड़ा सा, ये। अब ये देखिए कि जब हम ये देखेंगे यहाँ पे एक ड्रॉप डाउन मेन्यू आ चुका है, इसको जब हम ओपन करेंगे तो ये सारे जो ऑप्शंस हमने दिए थे वो इसके अंदर आ चुके हैं, ठीक है। मंथली टेस्ट है, असाइनमेंट है, मिड टर्म है, फाइनल एग्जाम है, ये क्लासरूम एक्टिविटी है। अब सपोज ये सब ने डिफरेंट चीज़ें अप्लाई अटेम्प्ट की हैं इसमें, तो हम सबको वो देना चाह रहे हैं, तो जो हमने फॉर्मूला यहाँ पे जो चीज़ अप्लाई की थी इस सेल के ऊपर, सिंपली हम यहाँ पे कर्सर को लेकर जाएंगे और यहाँ से इसको ड्रैग करेंगे और नीचे लेकर यहाँ छोड़ देंगे कि इस, इस सेल में हमें ये तमाम जो हमने अभी एक्टिविटी परफॉर्म की है इस सेल के ऊपर, ये इन सब में भी चाहिए। अब फर्ज कर लें कि यहाँ पे मिस्टर ए का ये मार्क्स जो हैं ये इसके मंथली टेस्ट के हैं, मिस्टर बी जो है इसके जो मार्क्स हैं ये हम चूज कर लेंगे कि ये हैं सपोज मिड टर्म के हैं। मिस्टर सी जो है इसने ये अटेम्प्ट जो किया था ये सपोज ये फाइनल एग्जाम इसने अटेम्प्ट किया था, ये उसकी, उसका डेटा है, ठीक है। इसी तरह से हम तमाम चीज़ों को सेलेक्ट करके किसी का कुछ जो भी मतलब अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन जो भी उसने किया है वो हम रैंडमली सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है जी। ये सारे के सारे स्टूडेंट्स को आ, हमने चार पांच ऑप्शंस दिए थे जिनमें किसी का मिड है, किसी का फाइनल एग्जाम है, किसी की असाइनमेंट है, आ, किसी का कोई क्विज हो सकता है, क्विज भी ऐड कर सकते थे इसमें, ठीक है। और ये सारे के सारे हमने ड्रॉप डाउन मेन्यू से सिलेक्ट कर लिए हैं, ठीक है जी।
ये असाइनमेंट हो गई। ये सब अब इसके अंदर आ चुके हैं। अब आप इसके ऊपर भी कंडीशनल यहाँ पे हम हेडिंग दे देंगे सपोज एग्जाम टाइप, ठीक है। अब इस ट्यूटोरियल का पर्पस ये था कि आपको ड्रॉप डाउन मेन्यू क्रिएट कैसे करना है। स्पेसिफिक इस इस नेचर की चीज में, इस रिजल्ट कंपाइलिंग में आपको इसकी जरूरत शायद ना पड़े, लेकिन कहीं और किसी सिनेरियो में अगर आपको ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाने की जरूरत पड़ती है तो आप इसकी, क्योंकि मैंने ये चाहा था कि मैं इसी फाइल को थ्रू ऑल पूरे लेक्चर्स में लेकर चलूं और तमाम चीजें आपको एक ही फाइल से समझाऊं ताकि वो कोई ऐसी कंफ्यूजन क्रिएट ना हो। तो लेकिन अगर आपको इसमें इस तरह की फाइल में इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन ड्रॉप डाउन मेन्यू क्रिएट कैसे करना है, उसमें ऑप्शंस कैसे देने हैं, ये तमाम चीजें जो हैं वो यहाँ पे हमने इसको लर्न किया। इसमें एक और चीज है, आपको समटाइम्स ऐसा भी हो सकता है कि जैसे अब रॉ है हमारी बहुत लंबी होती जा रही है, मजीद भी आगे ऑप्शंस कुछ ऐड किए जा सकते हैं, इसमें कुछ ऐसी चीजें आ सकती हैं। इसी तरह से डेटा भी बहुत लंबा, अब अब यहाँ पे जब आप जाएंगे तो जाहिर है सारी चीजें गायब हो गई, जब आप स्क्रॉल करेंगे नीचे इसको तो ये सारी चीजें ऊपर चली जाएंगी। तो इसके लिए एक छोटा सा एक फंक्शन होता है, हमेशा याद रखिए कि यहाँ ये आपका ये जो लेफ्ट कॉलम है जिसमें हेडिंग्स हैं और टॉप की जो हेडिंग्स हैं, यानी जहां से आपका डेटा जो मैनुअल डेटा स्टार्ट हो रहा है उसके ऊपर कर्सर को लाकर आप यहाँ पे व्यू के टैब में जाएंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको फ्रीज पेन्स का। फ्रीज पेन्स क्या करता है अभी देखिएगा, ये हमने जब फ्रीज पेन कर दिया तो यहाँ पे एक लाइन आ जाएगी, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे। अब क्या हो रहा है कि अब आप जितना भी इसको इस साइड पे स्क्रॉल करते जाएंगे तो आपका ये जो हेड्स हैं ये हेड्स आपके डिसअपियर नहीं होंगे, ठीक है। इसी तरह से जैसे आप नीचे जाते जाएंगे तो नीचे जाते वक्त भी आपके जो टॉप के हेड्स हैं ये डिसअपियर नहीं होंगे, आपको पता होगा कि आप क्या देख रहे हैं। जैसे फर्ज करें हम इसको अनडू करते हैं, अनडू करने के बाद अगर हम ऐसे कर, इसको स्क्रॉल करते नीचे, ये देखिए फ्रीज पेन्स को हम अनडू कर देते हैं, आ, ये देखिए यहाँ गए, हमने इसको खत्म कर दिया। तो अगर इसके बगैर आप स्क्रॉल करते नीचे तो ये पूरी की पूरी फाइल ऊपर चली जाती है, ठीक है। सपोज यहाँ पे आप आ गए, अब यहाँ पे आने के बाद फर्ज करें आपके पास नीचे बहुत सारा डेटा था, यहाँ भी, भी लिखा हुआ सब कुछ है, लेकिन ऊपर का हेड आपको नजर नहीं आ रहा, तो आपको कैसे पता चलेगा ये मार्क्स किसके हैं, ये मार्क्स किसके हैं, ये मार्क्स किसके हैं, ठीक है। इसी तरह से अगर आपकी रॉ लंबी हो रही है, ये राइट साइड पे जा रही है आपकी रो, आप यहाँ चले जाते हैं इस तरफ तो आपका सारा डेटा गायब हो जाएगा। तो आपको क्या पता चलेगा, कैसे पता चलेगा कि ये किस स्टूडेंट का रिजल्ट है, किस स्टूडेंट की रॉ चल रही है। तो इसके लिए excel ने हमें ये फंक्शन दिया है बहुत ही जबरदस्त किस्म का कि आप यहाँ जाते हैं और यहाँ क्लिक करने के बाद आप फ्रीज पेन्स कर देते हैं।
अब आपके ये जो पेन्स है, ये एरिया है, ये फ्रीज हो चुका है, ये मूव नहीं करेगा। अब आप क्या करेंगे कि राइट पे जाते जाएंगे तो आपको ये सारा डेटा विजिबल रहेगा, और जब आप नीचे स्क्रॉल करते जाएंगे, ये देखिए जब नीचे जाएंगे आप बहुत सारा डेटा नीचे भी अगर, तो ये ऊपर जाता जाएगा, लेकिन आपके हेड्स गायब नहीं होंगे और आपको पता चल जाएगा कि आप कौन से हेड के अंदर क्या देख रहे हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। ये देखिए कि आपकी आज एक बार रिवाइज कर दूं कि ड्रॉप डाउन लिस्ट जो है वो बनाना हमने सीखी है। ड्रॉप डाउन लिस्ट कैसे बनाते हैं, उसमें मल्टीपल ऑप्शंस कैसे देते हैं। एक आप, आप कभी एमसीक्यूज का फॉर्म अगर आप डिजाइन करेंगे तो उसमें भी आपको ये जरूरत पड़ सकती है कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं या किसी फॉर्म के अंदर मल्टीपल ऑप्शंस हैं, तो आपके यूजर ने उसको चूज करना है, तो आप इस तरह का डेटा क्रिएट करेंगे जिसके अंदर आप ड्रॉप डाउन मेन्यू जो है वो उसका वो इंतखाब करके आगे चल सकता है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में एक और नए फंक्शन के साथ, और हम, हम ये चाह, चाहेंगे कि इसी फाइल के अंदर हम सारी चीज़ें अप्लाई करते रहें और आप भी साथ साथ जो ही आप देखते जाते हैं तो आप खुद भी अपने पीसी पर भी ये तमाम चीज़ें अप्लाई करते जाएं। साथ साथ आपको ये फिंगर टिप्स पे होनी चाहिए कि हमने क्या फंक्शन कैसे परफॉर्म किया था। फिर वही बात कहूँगा कि बहुत काम आने वाला है आपको ये सॉफ्टवेयर और बहुत अच्छी अच्छी जॉब्स आपको मिल सकती हैं अगर आप excel में एक्सपर्ट हैं तो। See you again.